हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia G forty two Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने Bluetooth को जब भी किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं तो हमारे Bluetooth के पेज पर जो है कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अपने Bluetooth को जो है बंद करना है और इसके बाद आपको अपने फ़ोन के एयरप्लेन मोड को चालू कर देना है, ठीक है। एयरप्लेन मोड को आपको कम से कम पाँच या दस सेकेंड आपको सिर्फ इसे चालू रखना है, इसके बाद आपको इसे बंद कर देना है, ठीक है ना। ये एक छोटा सा सॉल्यूशन है, इसे आपको एक बार करके देखना है, इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ और भी प्रोसेस करने हैं। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को जो है ना एक बार नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे Bluetooth के पेज पे कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको जो अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे नीचे आपको ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये reset WiFi mobile and Bluetooth पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको फिर से इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको थोड़ी देर में नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आप जब मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके Bluetooth, Bluetooth में जो कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड आपको ये ऑप्शन मिलता है नेटवर्क एंड इंटरनेट का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये एपीएन का पेज मिलेगा। एपीएन के इस पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे की साइड ना थोड़ी देर में लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। तो आप एपीएन सेटिंग को इस तरीके से रीसेट कर देंगे तो आपके Bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के android सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, Bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी android सिस्टम की कमियां जो है वो दूर हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के android सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लगती है। तो आपका फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है, जिससे आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से अगर कोई भी प्रोसेस काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।